नमस्कार दोस्तों, RCA News में आपका हारदिक स्वागत है All India Government Job and Education News 2019 में आज मैं आपको बताऊंगा उत्तर प्रदेश लोक सिवा आयोग UPPCS Pre-Exam 2018 का रेजल्ट कब तक घोसित कर सकता है साथ सी साथ मैं आपको बताऊंगा वन हत्तर हजार सिचक भरती मामला जो कोट में पेंडिंग है 21.1.2019 को इसकी सुनवाई हुई थी और सरकार से तीन दिन के अंदर जबाब मांगा गया था कोट के द्वारा सरकार क्या जबाब लगाने वाली है सरकार का रुख क्या है आज मैं आपको बताऊंगा विस्तार से साथ ही साथ मैं आज आपको बताऊंगा उत्तर परदेश अधिनस्त सेवा चैन आयोगद्वारा युवा विकास दल अधिकारी का रिजल्ट कब तक घोसित किया जाएगा सबसे सटीक सबसे पक्की न्यूज आज मैं आपको बताऊंगा दोस्तों अगर आप RCA News चैनल पे नए हैं तो RCA News चैनल को सस्क्राइब कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करतें आपको हमेशा सही और स्टीक न्यूज मिलती रहेगी अगर आप RCA News चैनल से जूड़ना चाहते हैं तो चैनल सस्क्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी दबा दे जिससे हम कोई भी वीडियो अप्लोड करें आप से संबंदित तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच जाए दोस्तों आईए जान लेते हैं उत्तर प्रदेश लोग सिवा आयोग UPPCS Pre-Exam 2018 करेजल्ट कब तक घोसित करेगा जैसा कि आप सभी जानते होंगे उत्तर प्रदेश लोग सिवा आयोग ने जो पेपर कराया था उसकी एंस्वर की जारी कर दी गई है लेकिन अभ्यारतीों द्वारा कुछ प्रशन पे Objection थे कि ये प्रशन गलत है आयोग ने उना भ्यारतीों को समय दिया है Objection के लिए तो दोस्तों कुछ पांच प्रशन गलत थे जो पांच प्रशन गलत थे उसे हटा दिया गया है अब उसके नंबर अभ्यारतियों को दिये जाएंगे या सभी अभ्यारतियों के उतने नंबर काट लिये जाएंगे जितने प्रशन गलत हैं वह तो आयोग के उभन निर्भर करता है कि आयोग इस पर क्या निर्णने लेता है तो दोस्तों आईए जान लेते हैं उत्तर प्रदेश लोक्षिवा आयूग UPPCS Pre-Exam 2018 करेजल्ट कब तक घोशिच करेगा दोस्तों UPPCS Pre-Exam 2018 करेजल्ट 15 फरवरी 2021 से 20 फरवरी 2019 के बीच आ जाएगा दोस्तों 15 फरवरी 2019 से 20 फरवरी 2019 के बीच आ जाएगा दोस्तों आईए अब जान लेते हैं 70,000 सिचक भरती का मामला दोस्तों 70,000 सिचक भरती का मामला कोट में पेंडिंग है जिसकी सुनवाई 21.01.2019 को हुई थी दोस्तों कोट ने सरकार से तीन दिन के अंदर जवाब मांगा है 60% और 65% कटाप के मामले में आखिरकार जो जबाब आने वाला है सरकार की रुख क्या है दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ जो सुत्रों के हवाले से खबर मिली है सरकार 60% और 65% कटाप पर ही सहमत है सरकार 60% और 65% कटाप रखना चाहती है याजका करता का कहना है कि नोटिफिकेशन में जब 60 और 65 परिस्ट कहीं नहीं लिखा है और पहले 40 और 45 परिस्ट कताब थे तो आखिरकार अब की बार 60 और 65 परिस्ट क्यों रखा गया याजका करता का कहना है सरकार चाहती है कि बीएड डिगरी धारक भरती में सामिल हो और सिच्छा मित्र बाहर हो जाएं सिच्छा मित्र को सुप्रीम कोड की तरब से लगातार होने वाली दो परिच्छाओं में बैठने का मौका दिया गया था सिच्छा मित्रों के लिए यहां अंतिव आउसर है सरकार उसे भी सिच्छा मित्रों के हाँ से निकलवा देना चाहती है और सिच्छा मित्रों को जो आप देना नहीं चाहती है नोकरी देना नहीं चाहती है तो दोस्तों जो 60 और 65% कटाप का मामला है लगता है सरकार 60 और 65% कटाप पर ही सहमत है और अपने जबाब में 60 और 65% ही कटाप रखने की बात कहेगी यहां तो कोट की सुनवाई के दवरान ही पता चल जाएगा जल्द ही 71,000 सिछक भरती का आरडर भी आ जाएगा आखिरकार सरकार का रुक्या है और कोट का रुक्या है इसके बारे में आप सभी को पता चल जाएगा दोस्तों जो सूत्रों के हवाले से खबर मिली थी 70,000 सिछक भरती मामले में जो सरकार जबाब लगाने वाली है आज मैंने आपको सबसे सही और सबसे सट्री बताया है आप विकासदल अधिकारी का रिजल्ट कब तक घोसित किया जाएगा सबसे पक्ती न्यूज सबसे सट्री नूज बहुत से न्यूज चैनल वाले हम भी आपको बताये थे मैं भी अपनी गलती स्विकार करता हूं मैं भी आपको बताया था कि रिजल्ट इतने तारिक से इतने ता फरवरी के सेकंड वीक में आने वाला है आठ से पंदरा के बीच युवा विकाहदल अजिकारी का रिजल्ट घोसित कर दिया जाएगा यहां सबसे पक्की और सबसे सटीग नूज है अगर आप चैनल से जुड़ना चाहते हैं और चैनल पे आप नए हैं वीडियो को पहली वार देख रहे हैं तो RCA New Channel को सब्सक्राइब कर लें साथ ही साथ बिल आइकन को दबा दें जिससे हम कोई भी वीडियो अपलोड करें आप से संबंदी तो उसका नोटी भी केसन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो RCA New Channel के साथ आप जुड़ जाएंगे आपको सही ताजा खबरें सटीग न्यूज मिलती रहेंगी जै हिम जै भारत दोस्तों